लेडीज अंडर गामेंट सेलिंग बिजनस सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें डाल आइकन का बटन जरूर दबाएं और आज हम इस वीडियो में आपको इस बिजनस के बारे में पूरी चानका दी देंगे लेडीज अंडर गामेंट का वेपार कैसे शुरू करें लोकल बाजार के कॉम्पिटिशन को जानना जरूरी है अगर आप लेडीज अंडर गामेंट का बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो आपको पहले उस एडिया की कॉम्पिटिशन को जानना जरूरी है ऐसा इसलिए आप सीधे थोप में माल खरीदारी करके लोकल बाजार की दुकानदारों को बेशने का काम कर सकते हैं। ऐसे टाइम में आपको सिर्फ एक स्टोर की जरूरत पड़ेगी जिसे आप किसी भी जगा पर ले सकते हैं। अगर दूसरे तरीके की बात करें तो आप खुद का शॉप ओपन करके सामान की बिकरी कर सकते हैं। इसमें आपको ऐसी जगा का चुनाफ करना होगा जहां कॉंपिटेशन कम हो। इसके लावा स्थान ऐसे जगा पर हो जहां ज़ादा लोग आते जाते हूं तभी आपके दुकान में ज़ादा से ज़ादा कस्टमार आ सकते हैं और आपकी बिकरी बढ़ सकती है। किन-किन ज़रूरी लाइसेंस के आवश्यक्ता होगी। लेडीज अंडर गामेंस बिजनस शुरू करने के लिए आपको GST, व्यपार से संबंदित लाइसेंस, रिटीलर लाइसेंस आधी प्रात्त करने की ज़रूरत होती है। कलेक्शन का रखे खास खयाल लेडीज अंडर गामेंस की खरीदारी अपनी पसंद को ध्यान में रखते हुए करती हैं। व्यपार में लगने वाली लागत की बात करें तो ये एक ऐसा व्यपार है जिसे आप काफी कम निवेश में आरम करके लाखो रुपए का मुनाफ़ा हासिल कर सकते हैं। पर डिपेन करता है कि आप कितने पैसे में उसे बेच रहे हैं। यानि कि आप किसी दुकान से 100 रुपए खर्च करके माल लाते हैं तो ये आपके उपर है कि आप उसे कितने प्रॉफिट पर बेच सकते हैं। इस बिजनस से जुड़े लोगों के बताबिक ब्रांडिट से जादा नौन ब्रांडिट में जादा मुनाफ़ा है। ऐसा इसलिए क्योंकि बिना ब्रांड के सामान का दाम ब्रांडिट के बकाबले 30 प्रतिशत कम होता है और विक्री में भी 8 प्रतिशत जादा प्रॉफिट होता है। झाल झाल